अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब, खैरियत से? क्या आपके computer या laptop के अंदर drivers जो हैं वो मिस हैं, तो आपने कैसे इंस्टॉल करने हैं, कहाँ से इंस्टॉल करने हैं, बिल्कुल free में सिर्फ सिंपल क्लिक्स के ऊपर आपको वो ड्राइवर मिलने वाले हैं। कैसे मिलेंगे, आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है। इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल गाइड करूंगा कि आपने कौन सी वेबसाइट के ऊपर जाके आपने बिल्कुल free वाले driver जो है डाउनलोड करने हैं। तो इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो फिर लाइक कमेंट भी लाजमी करना है आपने। और हाँ, इस चैनल के ऊपर अगर आप नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलें देर किए बगैर अपने computer की स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आपने कैसे डाउनलोड करना है ड्राइवर और उनको इंस्टॉल कैसे करना है। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो अभी हम आ चुके हैं अपने computer की स्क्रीन के ऊपर। तो स्क्रीन के ऊपर आएंगे तो सबसे पहली बात यह है कि आपके पास जो है इंटरनेट होना लाज़मी है। laptop के अंदर या आपके पास जो pc है उसमें आपके पास इंटरनेट होना लाज़मी है। आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने गूगल के ऊपर जाना है, यहाँ पे लिखना है sdi.tool.org। जैसे ये टाइप करेंगे तो फिर आपने इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद आपके पास सबसे पहले ये जो गूगल का जो मेन पेज है वो आ जाएगा और इसमें सबसे पहले नंबर के ऊपर snappy driver installer install and update driver for free ये वाली साइट आ जाएगी। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास लैंग्वेज चेंज होती है तो ये इधर होगी, ये यहाँ पे रशियन है। इस तरह की अगर आती है तो आपने परेशान नहीं होना, आप यहाँ पे आके इंग्लिश के ऊपर प्रेस करेंगे। जैसे प्रेस करेंगे तो आप ये सारी चीज़ें इंग्लिश वाली हो जाएंगी, सारी जो भी आपने यहाँ पे लिखा हुआ है तो आप इसको इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। तो ये snappy driver installer, ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। आपने डाउनलोड के बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दूसरी विंडो आएगी। यहाँ पे आपने देखना है दो किस्म के drivers हैं, एक है SDI full drivers, यानी कि इसमें जो 25.6 GB की जो फाइल होगी बहुत ज़्यादा बड़ी फाइल है। ये ऑफलाइन drivers हैं, ये वो drivers हैं जो जिनको आप USB में डाल के किसी भी टाइम जो है आप नेट है या नहीं है कोई मसला नहीं है उसका, आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और साथ में दूसरे नंबर के ऊपर है ड्राइवर पैक ऑनलाइन। ऑनलाइन आप अपने सिस्टम के अंदर क्या करते हैं, जो भी आपके सिस्टम के अंदर जो ड्राइवर मिस हैं उनको डिटेक्ट करता है ये सॉफ्टवेयर। तो अभी हमने क्या करना है, ऑनलाइन वाले ये क्लिक करना है इसके ऊपर, ओल्ड वर्जन के ऊपर क्लिक किया और उसके बाद लास्ट में ये HTTP 5.0 MB ये इसके ऊपर आपने डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और फाइल ये डाउनलोड हो चुकी है। ठीक है, तो अभी हम इसको क्या करते हैं, इसमें डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाते हैं। यहाँ पे हमारे पास ये फ़ाइल है, इसको आप क्या करें जी, एक नया फ़ोल्डर बनाते हैं, इसमें इस फाइल को रखते हैं। फ़ोल्डर का नाम 1122 रख लेते हैं, इसको इस फोल्डर में पेस्ट कर देते हैं। ये इसलिए किया ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आए। अच्छा, यहाँ पे फिर आप आएंगे तो यहाँ पे इसको आपने एक्सट्रैक्ट करना है, एक्सट्रैक्ट टू SDI। जैसे ही एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपकी ये फ़ाइल जो है वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। ठीक है, इसमें आपने क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है। आपका जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें ये R2102 ये 32 बिट के लिए, और ये जैसे कि लिखा हुआ है SDI 64 R2, यानी कि ये 64 जो बिट है उसके ऑपरेटिंग के लिए। तो मेरा सिस्टम क्योंकि 64 बिट है ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो मैं इसलिए इसको 64 वाले को रन एज एडमिनिस्ट्रेटिव करूँगा। परमिशन मांगेगा, आपने परमिशन देनी है। जैसे ही परमिशन मांगेगा तो ये वाली सामने आपके पास विंडो आएगी, यहाँ पे आपने अलाउ एक्सेस करना है। और यहाँ पे आपके पास फिर दूसरी विंडो आएगी snappy drivers की। यहाँ पे आपने क्या करना है, डाउनलोड इंडेक्स ओनली, जो जो यानी मिस है आपके पास, आपने वो वाले इसको डिटेक्ट करने के लिए परमिशन देनी है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये दो वाले जो drivers हैं, ये दो drivers मिस हैं, इसलिए ये वाले शो हो रहे हैं रेड लाइन में। तो यहाँ पे ऊपर ये सॉफ्टवेयर ख़ुद ही उनको डाउनलोड करके डिटेक्ट करेगा और आपके pc में इंस्टॉल कर देगा। तो ये देखें, अभी सिस्टम थोड़ा स्लो है, इस वजह से नेटवर्क स्लो है, जिस वजह से जो है ना थोड़ी डाउनलोडिंग स्लो हो रही है। ये डाउनलोड, ये देखें होना शुरू हो गया, डाउनलोडेड 2.0 MB out of 17, यानी कि 17.5 MB के जो drivers थे वो मेरे सिस्टम के अंदर नहीं थे। और जैसे ही मैंने SDI driver को यानी कि इंस्टॉल किया तो इसने फ़ौरन नोटिफिकेशन दिया कि दो drivers जो हैं वो आपके सिस्टम में नहीं हैं, उनको उन्होंने जो है ना बिल्कुल रेड कर दिया था, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो जैसे ये कंप्लीट हो जाएगी डाउनलोडिंग तो ये वाले रेड लाइन भी ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपने computer या pc या laptop के अंदर जो है आपने इसको इंस्टॉल करना है। तो ये सिंपल सा एक तरीका है और इसमें आपको कोई एक्स्ट्रा काम नहीं करना पड़ता। बिल्कुल आप नेट आपके पास हर वक्त मौजूद होगा। ज़ाहिर है अगर आप laptop रखा है तो उसमें आपके पास नेट तो मौजूद होगा। ये देखें जी, अभी वो रेड लाइंस ख़त्म हो चुकी हैं, drivers इंस्टॉल हो चुके हैं। अभी कोई भी ऐसा ड्राइवर नहीं है जो कि मेरे सिस्टम में मिस हो। अभी सारे drivers कंप्लीट हैं, तो इसलिए यहाँ पे कोई भी रेड लाइन मौजूद नहीं है। तो आपने इस तरह से snappy driver installer को डाउनलोड करना है और इसको इंस्टॉल करके आपने अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर लेने जो भी आपके मिस होंगे driver. तो ठीक है, अभी आप इसको क्या कर देते हैं, क्रॉस कर देते हैं जी। तो मेरे अभी सिस्टम के अंदर सारे driver मौजूद हैं। तो ये था एक सिंपल सा तरीका जिसमें आप क्या कर सकते हैं, बिल्कुल free में drivers जो हैं आप इंस्टॉल कर सकते हैं और किसी एक्स्ट्रा कोई और काम नहीं करना पड़ता। बस सिंपल आपने गूगल के ऊपर जाना है और वहाँ पे जाके आपने इसको इंस्टॉल कर डाउनलोड करना है, डाउनलोड करके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स आप इसको लाइक कमेंट लाजमी करना है, अगर चैनल के ऊपर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए मलिक आकिब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।